दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन आपको जो है शुद्ध वस्त्र धारण करके पितरों का जो है ध्यान करना चाहिए। आपको जो है सोमवार को स्नान करते समय जल में जो है काले तिल और गंगा जल डाल करके स्नान करना चाहिए। दोस्तों, ध्यान रखें, आप कोशिश ये करें कि प्रातः आठ बजे से पहले पहले ही उपाय कर ले तो ज़्यादा श्रेष्ठ है, बाकी पीछे भी कर सकते हैं, पर इस बार जो है प्रातः आठ बजे तक, चार बजे से लेकर के आठ बजे तक प्रातः काल के समय बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ सिद्ध योग बन रहा है। इस समय में आपको ही उपाय करना है। आप जो स्नान करने के बाद में फिर एक लोटे में, तांबे का लोटा हो तो ज़्यादा अच्छा है, उसमें थोड़ा सा कच्चा दूध और थोड़ा सा चीनी शक्कर डाल करके और रोली डाल करके जो है सूर्य भगवान को जल देना है। आदि देते समय आपको ओम हिरण गर्भाय नमः, ओम हिरण गर्भाय नमः इस मंत्र के द्वारा तीन या सात बार उच्चारण करके सूर्य को अर्घ दें। उसके बाद आपको शिवजी के मंदिर में जाना है। अगर आप अपने मंदिर नहीं जा सकते हैं तो घर पे ही छोटा सा शिवलिंग हो तो उसकी पूजा भी कर सकते हैं। मंदिर में जाकर के आपको कच्चे दूध और दही के द्वारा शिवजी के शिवलिंग का अभिषेक करना है। अभिषेक करके सफ़ेद चंदन के द्वारा भगवान शंकर जी को त्रिपुंड बना करके ओम लिखना है। उसके बाद में सात पीपल के पत्ते लेकर के उन पत्तों पर सफ़ेद चंदन से ओम लिख करके, अगर सफ़ेद चंदन आपके पास नहीं है तो आप रोली का प्रयोग कर सकते हैं। ओम लिख करके शिवजी पर अर्पित करने हैं और अपनी मनोइच्छा बोलनी है, पुत्र प्राप्ति के लिए प्रार्थना करनी है। और एक गोमती चक्र अगर मिल जाता है तो वो चढ़ा दें। अगर गोमती चक्र आपके पास उपलब्ध नहीं है, अगर आप नहीं ला पाए हैं तो गोमती चक्र की जगह पर जो है आप हरी घास भी चढ़ा सकते हैं। ये एक टोटका है। उसके बाद में आपको एक लोटे में कच्चा दूध, काले तिल, थोड़ी सी चावल डाल करके पीपल पर अर्पित करना है। और पीपल पर अर्पित करके आप कच्चा धागा मोली का भी ले सकते हैं। सात बार, वैसे तो एक से आठ बार लपेटा जाता है, पर सात बार पीपल को ज़रूर लपेटे और पीपल की सात परिक्रमा या एक से आठ परिक्रमा करें। और इस दिन तुलसी की भी एक से आठ परिक्रमा करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है।
और पीपल के नीचे तुलसी के नीचे देसी घी का दीपक जलाएं और पुत्र प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें। फिर एक सिक्का लेकर के थोड़ा सा कच्चा दूध और एक सिक्का किसी मिट्टी के बर्तन में रख करके आप चौराहे पर या किसी पुराने वृक्ष के नीचे रख कर के चले आए। जिस स्त्री के पुत्र प्राप्ति में रुकावट आ रही है, उसके ऊपर सात बार घुमा करके आप दिन में कभी भी रख सकते हैं, सायकाल तक भी रख सकते हैं। सात बार सिर से घुमा करके चौराहे पे या किसी पुराने वृक्ष के नीचे पितरों का ध्यान करते हुए, पंच महाभूतों का ध्यान करते हुए रख करके चले आए। केवल ये छोटी सी विधि करनी है। दोस्तों, एक छोटे से उपाय को करने से अगर किसी कारण से पुत्र प्राप्ति में रुकावट आ रही है, वो रुकावट ज़रूर दूर होगी। दोस्तों, इस दिन अगर आप एक छोटा सा उपाय और कर लें, एक से आठ आटे की गोली बना करके नदी में ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय कह के किसी तालाब में अथवा नदी में भी डाल करके आ जाएं तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है। ये और साथ में कर लें। इन उपायों को करने से पितृदोष भी दूर हो जाएगा। पितृदोष के कारण अगर रुकावट आ रही है पुत्र प्राप्ति में, वो भी दूर होगी। दोस्तों, ये अचूक उपाय हैं। इन उपायों को करने से निश्चित रूप से पुत्र संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आपके व्यापार में भी या धन प्राप्ति में भी रुकावट आ रही है, उसके लिए भी आप पितरों का तर्पण कर सकते हैं। इस दिन जो है पितरों का तर्पण करने से पितृगण शांत हो जाते हैं और जिसकी कुंडली में पितृदोष के कारण रुकावट है, उसे चाहिए कि इस दिन खीर का भोजन बना करके खीर बनाए घर पर और किसी बुजुर्ग ब्राह्मण को खीर खिला करके और उसे वस्त्र दें। वस्त्र जो दान करते हैं, सफेद वस्त्र हो तो बहुत ही ज्यादा अच्छा रहता है। सफेद वस्त्र दान करना चाहिए और ब्राह्मण को वस्त्र के साथ में दक्षिणा और एक जनेऊ जरूर देना चाहिए और उससे जो है आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। इससे पितृदोष भी शांत हो जाता है। दोस्तों, ये हमने आपको वीडियो में जानकारी दी और आपको एक बार में समझ नहीं आता तो आप दोबारा सुने। ये सब आसान उपाय हैं। इनमें से अगर आपने एक भी कर लिया तो आपको जो है मनोवांछित संतान की प्राप्ति जरूर होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं।